पिटिक पुस्पा, जी सार कार तरिक हमका कौनों यूट्यूबबर का टापिक सजेस्ट करो ना तो का हिंदी नहीं है का नहीं तो हाट जमान टो बड़ी काईची कि तरह चलात रही है तरुन उर्फ तरुन जा और टीजे और तरुन जा फोटोग्रफी और बहुत ही लंबा इंड्ड़क्शन हो गया तो जैसे कि आप लोग सब थमनेल में देखके आप लोगों को पता लगी गया होगा कि आज का वीडियो टॉपिक क्या है पर फिर भी मैं आप लोगों को इक प जबरदस्त वीडियो एडिटर के बारे में बताऊंगा मतलब बहुत ज़्यादा जबरदस्त ठीक है हॉलिवूड स्टाइल मतलब उस एडिटर में हॉलिवूड की मूवीज एडिट होती है ओक कोई छुटा मुटा टुच्चा एडिटर नहीं है तो अगर आप इंडिया मतलब वह है तो इंडिया के लेकिन साउदी में जॉब करते है तो वहां से उन्होंने मेरे लिए कुछ समान बेजा है दिखाता हूं ना को क्या कहते है उन्होंने मेरे लिए एक तो ये ब्लैक कॉफी बेजिए क्योंकि उन्होंने मेरे लिए एक टॉर्च तो जगत भाई this is for you, thank you so much, thank you so much for all the things जो आपने मेरे बेजी है and I really love you, यह अपिकी टौर्च है So guys, जगत भाई ने अपना वी लॉग का चैनल शुरू करा है, तो अगर आप वी लॉगिंग देखने में इंट्रस्टेड है और आप देखना चाते हैं Saudi Arabia की कुछ locations, तो मैं अपने description में उनके चैनल का link mention कर दूँँगा, अभी भी शुरू किया है, बहुत छोड़ा चैनल, तो जाके उनके चैनल को सब्सकाइब करें और देखें Saudi कैसा लगता है तो आज का जो टॉपिक है जो एक वीडियो एडिटर की में बात कर रहा हूं गाइस वह एक बहुत ही रेपुटेटिट कंपनी Blackmagic Designs का बनाया हुआ है, Blackmagic Design वही कंपनी है जिसके Blackmagic Pocket Cinema 4K, Pocket Cinema 6K जो आजकल मार्केट में चल रहा है, बहुत ही पॉपुलर है और इनके हो गया और भी बहुत सारी मुवीज है, Star Wars बगरा है इसमें एडिट हो चुकी है, सबसे बढ़ी है बात की है कि यह एकदम फ्री और कॉस्ट है, और सॉप्वेर का नाम जैसा कि अभी तक आप लोग समझ ही गए हूंगे, इस कॉल्ड दविंशी रिजॉल्व, तो इसको अभी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, और बिंदास बिना वाटरमाक की यूज कर सकते हैं, इस सॉप्वेर में आप 4K तक की फुटेज को एडिट भी कर सकते हैं, और रेंडर भी कर सकते हैं, 4K की फुटेज को, मैं पहले प्रीमेर प्रो पे एडिट करता था, आप यहाँ अगर मेरे को अडोबी का एक अडिशन आता है, तो मतलब तीन अलग-अलग सॉफ्वेर में मेरे को घुमना परता था, जो की बहुती बड़ा पेन लिया इस तो यह एक बहुती बढ़िया चीज लगती है, कि टाइम बहुत बसता, आप एक ही सॉफ्वेर में सारा काम कर सकत है, editing, audio enhancement, motion graphic, 3D, VFX, and color grading, again, सब कुछ, इस सिर्फ editing पार्ट की बात करें, तो इसमें एक ही fully-fledged editor की सारी खूबिया है, unlimited audio-video track आप इसमें use कर सकते हैं, आप इसमें multi-cam edit कर सकते हैं, आराम से इसमें adjustment layer का options भी है, इसमें power bin का भी option है, ठीक है, और दुनिया जहां के, जितने कुछ इसमें है, अगर आप अंदर customization में जाके, यहाँ पर एक keyboard customization का feature आता है, जब आप इस पर click करेंगे, तो इस पर आप देख सकते हैं, आप जिस भी software के background से आ रहे हैं, या चाहे आप Final Cut Pro से आ रहे हैं, या फिर आप एक avid करके software आता है, उससे आ रहे हैं, या फिर आप Premiere Premiere Pro से आ रहे हैं, आप वो particular keyboard select कर लिए, तो जो keyboard shortcuts आपके Premiere Pro में काम करते थे, वो ही यहाँ पर काम करेंगे, तो मतलब एक वो tension नहीं हो थी कि हमने software में आ गए, हम कैसे सीखेंगे, trim पता नहीं कौन सा होगा, cut कौन सा होगा, तो वो सारा Premiere Pro वाला ही चलेगा, यहाँ पर यह ए इसमें object removal कर सकते हैं, आप facial feature को track करके enhance कर सकते हैं, आप cinematic color grading कर सकते हैं, आप masking कर सकते हैं, ठीक है, आप suppose आप चाहें कि आपका background पुरा blue हो जाए, लेकिन लोगों के skin tone ठीक रहे, तो आप वो भी option इसमें हमको मिलते हैं, गाइस यह node जो होते हैं, यह देखने में तोड़ स से right चलेगा, पहला node, फिर दूसरा node, फिर तीसरा node, फिर चौटरा node, ऐसे करके आप add करते ही आएंगे, आप इसको vertical layer समझ सकते हैं, दूसरी सबसे अची बात क्या है software कि अगर आप YouTube पे search करेंगे कि DaVinci Resolve Tutorial in Hindi, आपको सेकड़ों वीडियो मिल जाएंगे, तो आपको सीखन में बहुत आसानी हो जाएगी, देखने में complicated है, लेकिन resources unlimited available है हर चीज़ के, अगर हम motion graphic और 3D VFX की बात करेगा है, तो इसमें एक separate tab दे रखा, fusion, जैसे Adobe का after effect, एक dedicated software है, 3D और VFX के लिए, ऐसी black magic design का fusion software होता है, जो stand-alone बहुत ही टगला software है, movies में होता है, उसी का एक part इन ल पर motion graphic, 3D, green screen, सब कुछ कर सकते हैं, यहां सब कुछ available है, इसके बाद जो लोग audio पर जादा काम करते हैं, मतलब audio process करना, dialogue clean करना, you know, mixing, audio mixing, different effect, उनके लिए ये fair light tab है, fair light, जो लोग audio field में है, उनको पता होगा, fair light एक बहुत ही तगड़ा plugin होता है, लेकिन eventually resolve में हमको ये inbuilt मि करते हैं, कि आपको कहीं बाहर जाने की ज़ोतर ही पड़ेगी, आप इस software के अंदर ही अपने audio को proper तरीके से enhance कर सकते हैं, suppose अगर आप Adobe का कोई software यूज करते हैं, तो आप देखेंगे कि उन लोगों ने अप subscription-based service शुरू कर दिया, Adobe CC आपको subscription लेना पड़ता है, वहाँ पर प्राइजिंग देखेंगे कि आपको Premiere Pro के अलग पैसे देने पड़ेंगे, After Effects के अलग पैसे देने पड़ेंगे, Audition के अलग पैसे देने पड़ेंगे, या फिर अगर आप All In One लेते हैं, तो उसका देख लिए ये कितना आपका महीने का जा रहा है, और साल का आप इसी साफ लगबग $300 के आसपास का है, ठीक है, बट उसके अलाबा कोई monthly fee नहीं है और उसमें आपको बहुत सारे features और भी जाना मिल जाएंगे, In fact, आज की वीडियो में आपने जो शुरुवात में जो दिखाए मेरा वो जो पुस्पा देवी का पूरा sequence वो दविंशी resolve में ही बना ह हुआ है और वो भी free software पर बना हुआ है, कोई paid नहीं है मेरे पास, तो आपका free software में must काम चल सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, so आज के लिए इतना ही गाइस, बहुत ही छोटी से वीडियो थी, और let me know what you think about today's video, और अगर आपका कोई भी सवाल हो, तो नीचे comment करें मैं जल्दी जल्दी reply करने के कोशिश करूँगा, आप मेरे को मेरे Instagram पे भी मेरे को follow कर सकते हैं, और वहापे भी आप मेरे को अपने सवाल DM कर सकते हैं, और मैं वहापे भी बहुत ही जल्दी reply करता हूँ, so अभी के लिए इतना ही, next Sunday को कुछ और नया लेके मिलता हूँ, ध है हैं!